Ayodhya में बीते दिन 500 साल में सबसे बड़ा समारोह हुआ। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अगुवाई में सोमवार 22 जनवरी को अयोध्या के भव्य राम मंदिर में रामलला की नई मूर्ति की प्राण प्रतिष्ठा की गई। प्रधानमंत्री मोदी ने इस अवसर को एक नए युग के आगमन का प्रतीक करार दिया। उन्होंने लोगों से मंदिर निर्माण से आगे बढ़कर अगले 1000 वर्षों के मजबूत, भव्य और दिव्य भारत की नींव बनाने का आह्वान किया। देखा जाए तो अयोध्या में बना राम मंदिर भारत समेत दुनिया भर में फैले हिंदुओं के लिए आस्था का एक बड़ा केंद्र बनकर उभरेगा। आज जो भव्य मंदिर आकार ले रहा है उसके पीछे दशकों तक चली लंबी कानूनी लड़ाई है। ऐसे में अयोध्या स्थित राम मंदिर में प्राण प्रतिष्ठा के दूसरे दिन रामलला के दर्शन के लिए रामपथ पर भक्तों की भारी भीड़ उमड़ी है। लेकिन इन सब के बीच कुछ भक्तों के साथ एक ऐसी घटना घटी जिसे सुनने के बाद आप हैरान हो जाएंगे। भगवान राम पर आपको और भी ज्यादा पक्का विश्वास हो जाएगा। दोस्तों, भगवान श्री राम की महिमा और चमत्कारों से भला कौन अवगत नहीं है। सभी ने भगवान श्री राम के चमत्कारों के बारे में कभी ना कभी तो सुना या फिर देखा ही होगा। एक ऐसा ही चमत्कार हुआ दिल्ली के रहने वाले अर्जुन जी के साथ, जिसे जानकर हर कोई हैरत में पड़ गया और यकीनन आपके भी पैरों तले जमीन खिसक जाएगी। आखिर क्या हुआ था अर्जुन जी के साथ, जानने के लिए इस वीडियो को बिल्कुल अंत तक देखिएगा। वीडियो शुरू करने से पहले एक बार कमेंट्स में जय श्री राम जरूर लिखेगा। साथ ही अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को अभी सब्सक्राइब करें। दोस्तों, अर्जुन एक प्राइवेट कंपनी में नौकरी करते हैं। अर्जुन बड़े लंबे समय से भगवान श्री राम की पूजा अर्चना करते आ रहे हैं। एक दिन अर्जुन ने अपने ऑफिस के कुछ मित्रों के साथ भगवान श्री राम की जन्मस्थली के दर्शन करने के लिए अयोध्या धाम जाने का निर्णय लिया। अर्जुन के सभी मित्र भी इस बात से सहमत हो गए। वो कुल बारह लोग थे। अर्जुन ने सभी के लिए एक छोटी बस मंगवा ली थी जिसमें बारह लोग बड़े ही आराम से बैठ सकते थे। अब अर्जुन दो दिनों के बाद अपने मित्रों के साथ रात को लगभग आठ बजे अयोध्या धाम के लिए रवाना हो गया। उन सभी का सफर दस से बारह घंटे का होने वाला था और सभी भक्ति भाव से भगवान श्री राम की जय जयकार करते हुए भजन गाते हुए आगे बढ़ रहे थे। देखते ही देखते उन सभी का आधा सफर पूर्ण हो गया, लेकिन फिर भी सभी लोगों का भगवान श्री राम के प्रति भक्ति भाव कम नहीं हुआ था। अर्जुन की बस अयोध्या धाम से कुछ किलोमीटर पहले सरयू नदी के पास पहुंच गई थी। उस समय अर्जुन की बस एक जंगल से गुजर रही थी। जंगल बड़ा ही सुनसान था, दूर दूर तक एक भी व्यक्ति नजर नहीं आ रहा था। अर्जुन के बस के ड्राइवर ने बताया कि यहाँ कुछ लुटेरे रहते हैं जो कि गाड़ियों को रोक कर लूटपाट करते हैं। सभी ये सुनकर काफी भयभीत हो गए।
सभी ने बस के खिड़की दरवाजे बंद कर लिए। तभी अचानक बस का टायर फटने की आवाज़ आई। टायर फटने के बाद बस सरयू नदी की ओर चली गई। बस जाकर सरयू नदी के किनारे एक पेड़ से टकरा गई। ड्राइवर ने नीचे उतरकर देखा तो एक बड़ी सी लोहे की कील टायर में घुसी हुई थी, जिसके कारण टायर पंचर हो चुका था। सभी बहुत डर गए थे। उन्हें भरोसा हो गया था कि ये उन्हीं लुटेरों का काम है। सभी तुरंत बस में चढ़ गए। सभी खिड़की दरवाजे फिर से बंद कर दिए और भगवान श्री राम को याद करने लगे। तभी वहां दो लुटेरे बस का दरवाज़ा तोड़कर अंदर घुस गए। ड्राइवर ने उन्हें रोकने का प्रयास किया, लेकिन उन लुटेरों ने ड्राइवर को धक्का मारकर बस से नीचे फेंक दिया और सभी के पास से कीमती सामान लूटने लगे। बस में सबसे पीछे बैठा अर्जुन लगातार भगवान श्री राम को याद करता हुआ मदद की गुहार लगा रहा था। कुछ ही देर में लुटेरे सभी से कीमती सामान लूटकर वहां से भागने लगे। तभी वहां एक अनजान व्यक्ति आया और उन लुटेरों को रोककर सामान लौटाने को कहा। लुटेरों ने उसे भी हथियार दिखाकर उसका उपहास उड़ाते हुए मार्ग से हटने को कहा, पर वो व्यक्ति निडर होकर वहीं खड़ा रहा। उस व्यक्ति ने उनमें से एक लुटेरे को माथे पर स्पर्श किया। फिर जो हुआ वो देखकर वहां मौजूद सभी लोगों के रोंगटे खड़े हो गए। वो लुटेरा व्यक्ति स्पर्श मात्र से ही जमीन पर गिर गया। उसके हाथ पैर अकड़ गए। ये देखकर दूसरे लुटेरे डरकर वहां से भाग गए और सामान को वहीं पर छोड़ दिया। फिर ड्राइवर ने उस अनजान व्यक्ति से कहा कि बस तो सरयू नदी की ओर चली गई है और टायर भी फट चुका है। इस पर अनजान व्यक्ति ने उत्तर दिया, आप यहीं इंतज़ार करें, मैं किसी को सहायता के लिए लेकर आता हूँ। किसी को समझ नहीं आ रहा था कि इस सुनसान जंगल के बीच वो व्यक्ति कैसे किसी को मदद के लिए बुला सकता है। फिर सभी बस के अंदर बैठ गए और उस व्यक्ति का इंतजार करने लगे और किसी को भी पता नहीं चला कि कैसे सभी की आंख लग गई। कुछ तीस मिनट के बाद अर्जुन की आंख खुली तो वो बस के नीचे उतरकर उस व्यक्ति को ढूंढने लगा, परंतु उसे वहां कोई भी नजर नहीं आया। तभी उसकी नजर बस पर पड़ी जो बिल्कुल रोड पर खड़ी हुई थी और उसका पंचर भी ठीक हो चुका था। ये देख अर्जुन आश्चर्य में पड़ गया। अर्जुन ने भागकर ड्राइवर को नीचे बुलाकर पूछा कि बस रोड पर कैसे आई और ये पंचर कैसे ठीक हो गया, लेकिन ड्राइवर को भी कोई जानकारी नहीं थी। धीरे धीरे सभी बस से नीचे उतर कर आए। किसी को समझ नहीं आ रहा था कि ऐसे भयानक अंधेरे में सुनसान जंगल में वो व्यक्ति आया कहाँ से था और वो कौन था, साथ ही बस का पंचर कैसे ठीक हो गया। लेकिन अर्जुन समझ चुका था कि वो व्यक्ति कोई साधारण व्यक्ति नहीं बल्कि स्वयं भगवान श्री राम थे, जिनसे अर्जुन ने मदद की गुहार लगाई थी। दोस्तों, आप इस सच्ची घटना के बारे में क्या कहना चाहेंगे? अपने विचार कमेंट सेक्शन में हमारे साथ साझा ज़रूर कीजिएगा। हमें आपके कमेंट्स का इंतज़ार रहेगा। और अगर आप भी सच्चे हिंदू हैं, सनातनी हैं, तो कमेंट सेक्शन में जय श्री राम, जय बजरंग बली का जयकारा ज़रूर लगाएं, ताकि भगवान राम और उनके भक्त श्री हनुमान की कृपा आप पर और आपके परिवार पर सदैव बनी रहे। इसी के साथ आज की वीडियो में बस इतना ही।
अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और इसी तरह की सत्य घटना और चमत्कारी वीडियोस की अपडेट पाने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको नए वीडियोस की अपडेट मिलती रहे। चलिए दोस्तों, दीजिए इजाज़त। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।